3, 2, 1 पिड़िता का आरूप है कि उसका शोहर यूसुफ अपने भाई के साथ संबंद बनाने का उस पर धवाब बना रहा था जिसके बाद प्रतारणा से तंग आ करके इकराने छट से कूट करके अपनी जान पचाए आपको बता दे कि मामले की जानकारी मिलते ही मौके पर महाँ प गवाब बनाया चारा था इस घटना ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि जिहादियों से मुस्लिम बेटियां अपने घर में भी सुरक्षित नहीं है पुलिस ने शोहर यूसुफ और साथी जेट यामीन देवर साजित और साथी सास रानी के खिलाफ मार्पीट पे दहेज एक्ट के तहट केस दर्ज कर दिया है वह शोहर और सास को गिरफतार कर जेल फीज दिया क्या जी तो तो आपने वीडियो देखा तो साथ आपको वीडियो में वुस लड़की का फेस जो है ठीक है वह आपको नहीं दिख रहा होगा लेकिन हम चाहेंगे क्या स्क्रीन सौट लेकर या फिर जैसे भी हो आप तक वह वीडियो हम पहुंचाएंगे ठीक है और अगर यह वह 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 अगर अगर अभी नहीं पहुंचा सके तो फिर हम कमेंट में डाल देंगे लेकिन अभी अगर हमारी रभानी जी अगर सो करेंगी तो कर सकती है तो कर देंगी अच्छा मैं जब तक ढूंडती हूं खीके गाजयावाद की थी थी ना आप बात करे में डूंड के लाती हूं हां ने ने वह वीडियो आपको जो हम भेजें हैं इस पर डिस्कॉर्ट पर उसको पले करके स्क्रीन सॉट लेकर क्रॉप करके एक दो वह डाल दीजे ताकि लोगों को पता चल सके हैंना तो यही बात है तो आप लोग बताईए कि इतना मतलब उसके पता है आपको उसका एक पूरा फेज पे मतलब कम से कम हमको लगता है कि 10-12 जगा खाली उसके फेज पे वह दात काटा यार वह दाती काटा है वह बंदा उसके सौहर और देवर लोग मिलकर उसके घर वालों ने उस लड़की का एज मुस्किल से मुस्किल होगा 17-18 साल की है इससे ज्यादा कि बिलक वह देज तो मांगे गा ही यार यह हसने वाली कोई बात नहीं है बहन क्योंकि क्या बोलना तो मतलब उसको उसके फेज पे कम से कम गाल पे नाक पे आख के पास यह मतलब यह कुता जात के थे यह पहले इनका इनका जात कुता में था या फिर भेडिया में था भेडिया कुत पार नहीं करता है ठीक है और इसके पूरे बॉडी पे कम से कम हमको लगता है पूरे बॉडी पे इसको इतनी दाते काटी है उन लोगों ने इतनी ज़्यादा एकडम काटके खा गया यार विचारी को हर जगह से वह चुभा हुआ दात दिख रहा है मतलब इतना दरिंदा इतन जानवर कोई कैसे हो सकता है और वो इसलिए और वो इसलिए रवानी जी वो इसलिए कि वो उसके भाई के साथ संबंध नहीं बना रही है छी घीन आता है मुझे ऐसी मतलब यार इक होता है यह हदो तो यह हम बात कर रहे थे कि यह जो कुछ लोग होते हैं जिसको अपनी मर्दानगी दिखानी है तो सिर्फ एक और पर रिजन क्या है कि वो उसके साथ हम बिस्तरी नहीं कर रही है वो अपनी वो अपनी मर्जी से किसी के साथ हम बिस्तर होना नहीं चाह रही है बस रिजन यह है और उसको इतनी बुरी तरह से काट करके यह लोग ख पत्थर या पत्थर से भी कोई हार होता है वह चीज आपके दिलों में रख करें भेज़ाई क्यों आप लोग इतनी वुमेन पे क्यों इतनी अतियाचार करते हो तो लड़किया आपके बाप की प्रोपटी होती क्या होती है मतलब क्यों ऐसे बिहेव क्यों करते हो उसके साथ आपका दिल नहीं पसिजता है, आपका रूह नहीं कापता है इतना ब्यानक करने के लिए एक लड़की को, एक लड़की, वो भी तुम मर्द हो, तुम तो बड़े सान से कहते हो कि हमें अभाने सबसे उज्वल बनाया, हमें अल़ा ने सबसे बड़ी बड़ा बनाया, सकती साली बनाया है हम और वही तो इस टाम तुम्हारा मर्दान की कहां चला जाता है, जब तुम और वहां उठाते हो तो इतनी बरवरता करते हैं इतनी कुरूरता पार कर जाते हो तो इन्सान को काट कर खा रहे हैं इनके अंदर अगर यह जो कहते हैं कि हम बहुत अच्छे हैं सेकुलर हैं फिर कहते हैं कि हम तो हमारे अल्ला ने अल्ला नमारे नभी ने तो यह इसका आया है कि हम आपस में मिलकर रहे हैं हर एक दूसरे के साथ अपने घरवालों के साथ इंसाफ कर लो बस बड़ी बात है भाई मिलने क्यों काती ने तुम लों की किसी के साथ आईशा आईए बोलती अल्ला की लानत है तुम पर बहन खीक है आपके ब्राइ पॉस्षा पर आईशा से काट करके खाये तुम पर esaur, आपको इस तरह से काट禰ंड से आईशा आपको समझ आगी कि पयों के या फिर जो आपका ज gustaría है उना की लुइक लानत है क्या है वो आपको बाद में पता चलेगा ठीक है यह नहीं सुनने वाले हैं यह लोग की नॉर्मल है ना इनको परक नहीं पड़ता है यह आईशा का बाप भी इसकी मा के साथ ऐसा करता होगा अगर यह मैरीड है तो इसका हजबन भी करता होगा क्यों इन लोग नहीं खराब हो इनसानियत के नाते ही तो तरस खालो यार आखिर उस लड़की का आख नाख हात पैर पूरा बोड़ी उसने काट खाया वो लोग सिवाए इसलिए कि वह हम बिस्तरी करने के लिए राजी नहीं हुई दूसरे के देवर के साथ तो इसलिए कि आब उसके साथ इतना बेरहमी से अब आप के लानत है ऐसे लानत को उठा करके पूरा में भेक देंगे साय ब्सक्रास को इतना मारो यह करो वह करो तो ऐसे लोगों से न दूर भागना चाहिए ठीक है ऐसे अल्ला नहीं चाहिए आपको चाहिए जिस दिन आपके हजबेंड आपको इसी तरह से काट करके खाएगा और जबर्दस्ती आपको अपके देवर के साथ सोने बोलेगा ना तब आपको पता चलेगा ठीक है नभी ने किया ने एक हरकते उनको सुनत है यह सुनतों आमल करेंगे बोलो और अगर मारेगा तो इन अल्ला है माह साबीन पढ़के खतंब उनको कोई मसला नियुक्त आल्ला क्यामत में जवाब लोगों को हमेशा यह हमारे लालज देते आ रहे हमेशा यह तरह की हरकते करो बहतर हो रो रो की चक्र में पड़ो यह देंगे वो देंगे तो लोग बहसी तो होंगे यार, एकदम 100% बहसी दरिंदा बनेंगे ये, है ना, क्यूंकि ये चीज़े इनको पता है, कि ऐसा ही करेंगे, लोग, मतलब, एक तरफ तो हमारे नभी जो है, उनको इतनी प्यार थी लड़कियों से, इतनी ज्यादा, इतनी ज्यादा, कि कुछ कहना ही नहीं दंदा कुछ नहीं करना भाई, अपने को तो बस लड़की लड़की चाहिए अपने अंदर पावर नहीं था, अपने अंदर पावर नहीं था, तुम कम से कम एक दर्जन, बच्चे पैदा करके जाते, इतनी बीवियां, 72 मर्दों की ताकत थी उस बुड़े में, फिर भी तुम ये सोचो, कि एक बच्चा नहीं पैदा करता का लाक्त भी लानत है, वो मुझे लग तक हपीजा के पहले शोहर के बच्चे होंगे, इसका तो होंगा ही नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल सही बोड़ है, प्लीज स्बस्प्राक परक ऋड़े, सरकाब, सरकाब, वत्वटरा, सरकाब, झाली तो है, उड़ बिल्क।